और खबर उत्तर प्रदेश के स्रावस्ति जन्पत के तहसील छित इकवना इलाके से जहां पर इकवना तहसील के आसपास की दुकाने अब सुदच्छित नहीं है आए दिन तहसील गेट के अगल बगल इस्थित दुकानों पर छोड़ी की घटनाएं सामने आ रहे हैं। ताजा मामला बीती दात का है जब आज तहसील इकवना के बगल गेट पर संचालित होटल मालिक अपने दुकान पर पहुंचा तो उसे दुकान में चोड़ी का अंदेशा हुआ जब वो दुकान के अंदर पहुंचा तो उसने देखा कि काउंटर के सारे ताले तूटे पड़ अईसे में प्रीडित परिसान हो उठा इसकी सूचना पुलिस को दी गए स्रावस्ती जन्पत के एकवना तहसील के पास लगातार चोड़ी की घटनाएं रुकने का नाम नहीं ले रही है इछले अगर एक माह की बात कें तो कई अस्थानों पर यहां पर चोड़ी की घटना हो चुकी है मैं बने फ़े द औरा सथने स़ाओने सवे केसे आयोगता आँ तो को जने आवे मुर्ची गोंुटा है। इक मर्ची जने तो पो फोन नंबर जिकनी मर्ची पुरह वोग्य और या को जो है। इसकी जानकारी होने पर सुभा सबेदे दुकान मालिक वा उसके कर्मियों में हरकम का माखुल दिखाई दिखाई दिया लगा ताचोडी की घटनाओं के चलते यहां पर दुकान करने वाले लोग अब दहसत में रहने को मजबूर हैं बताया जा रहा है कि तहसील के पास लगाता चोडी ही घटनाओं सामने आ रही है यहां पर छोटी मोटी चोडियों को अग्व्याद चोड के दौरा अंजाम देया जा रहा है कुछी दिन पहले कम्प्यूटर दुकान का भी ताला तूटा था वहां पर भी सामान गाया वह था जनलादन दुकान के सीज़ की हैं और कहां पर है आपी टाला तोड के चोड़ी हूई है जब किते नुक्सान हुआ है कई से जान पाए आप दुकान खोड़े यह आया तो रात में उक्ट बंद करके गया थे खड़ नहीं कोला तो पस्ज़ों खुली थी आज सुबा जब खुलने आये तो यहां सब तूटा परा था इकवना तहसील के बगल गेट का एक पूरा मामला है जहां पर इवक अपना होटर संचालित कर अपने परिवार का भरनकोसर करता है सनिवार साम वो दुकान बन करके चला गया था और जबिवार को तहसील में छुटी होने के चलते उसकी दुकान बन रहती है आज सोमवार को जब सुबा सबेले वो अपने दुकान पर दुकान खोलने के लिए पहुंचा